असलाम अलेकुम मेरे चैनल में आपका स्वागत है उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खेरियस से होंगे आज मैं आपको चना चाड बनाना बताऊंगी यह बहुत ही जल्दी बन जाता है यह देखे यह मैंने दो टमाटर लिये हैं जिसे मैंने छोटी शेप में काटा है और य जाल गरम किया है उसके बाद मैंने इसमें जीरा डाला है और जीरे को मैं लाइट ब्राउं होने तक सौटे करूंगी अ कि यह देखिए जीरा हमारा सौटे हो गया है बस इसे में धीरे धीरे चलाओंगी और फ्लेम को मैंने अभी मीडियम ही रखा हुआ है अ कि यह देखिए सबसे पहले मैंने इसके अंदर कटी हुई प्यास डाली है जो मैं आपको पहले ही बता चुकी थी कि मैंने दो प्यास काटी है बारीक अब मैं इसे सोटे करूंगी आधा मिनाट तक और उसके बाद मैं इसमें कटा हुआ टामाटर डालूंगी इसे भी मैं सोटे करूंगी जब तक यह दोनों चीज सॉफ्ट ना हो जाए और अब मैं आखरी में डालूंगी इसमें हरी मिर्च तो मैं तीनों चीजों को सोटे करूंगी जब तक यह सॉफ्ट ना हो और इन्हें दीरे दीरे में चलाती रहूंगी बीच बीच में यह देखिए सॉफ्ट हो गई हैं तीनों चीजें टमाटर प्याज और हरी मिर्च अब मैं इसमें आदी चम्मच लाल मिर्च डालूंगी क्यूंकि मैंने इसमें अल्रेडी हरी मिर्च डाली हुई हैं तो इसलिए मैं इसमें लाल मिर्च थोड़ी ही कम डालूंगी और अपने इसे भी मिक्स करूंगी और इसे सोटे करूंगी एक मिनट तक लगबग यह देखें हमारी जो फ्लेम है वह अभी मीडियम है अब मैं इसके अंदर अमचुर पॉडर डालूगी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं और इसे मैं अच्छे से मिक्स करूंगी ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है अमचूर पॉड़र डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है तो देखिए ये बनकर तयार है बस मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ ये देखिए चना चाड बनकर तयार है अगर मेरे रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और जिसने भी मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज प्लीज वो सब्सक्राइब कर दें और बाजो में जो लगी पैल आइकन है प्लीज आप उसे भी प्रेस करें जिसे कि